देश में एजुकेशन टेक्नोलॉजी कंपनियों का चेहरा बन चुकी BYJU'S ने कर्मचारियों की छंटनी की है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो खर्चों में कटौती के लिए BYJU'S ने अपनी ग्रुप कंपनियों से लगभग ढाई हजार कर्मचारियों को निकाला है। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि BYJU'S ने ज़्यादातर छंटनी अपनी ग्रुप कंपनियों Topper और WhiteHat Jr से की है। इसके अलावा BYJU'S ने Aakash के अधिग्रहण की डील में करीब 1 अरब डॉलर के पेमेंट की देरी भी कर दी है। इन सभी कंपनियों को BYJU'S ने पिछले दो साल में अधिग्रहित किया था। सर, अचानक ये सबसे बड़ी कंपनी एडटेक का चेहरा कही जाती थी, लगता है आपको संकट में फंसती दिख रही है, कई खबरें एक साथ आ रही हैं।
शुभम, एडटेक सेक्टर में और पूरे स्टार्टअप सेक्टर में एक हिस्सा वो है जहां पर हमें हमको ऐसी बड़ी बड़ी सुर्खियां यूनिकॉर्न के तौर पर मिलती हैं कि देश लगातार यूनिकॉर्न बन रहा है, हर हर महीने एक यूनिकॉर्न बनता है। पर उसका दूसरा बिल्कुल चेहरा बिल्कुल अजीबोगरीब और काफ़ी सवालों से भरा हुआ है कि पूरे स्टार्टअप स्पेस में इस साल फरवरी के बाद से बड़ी छटनी हुई है, हर जगह हुई, और उसमें एडटेक और फिनटेक दो ऐसे एरियाज थे जहाँ सबसे ज़्यादा निवेश आया था कोविड के दौरान, वहाँ छटनी हुई। BYJU'S से पहले वेदांतु ने वेदांतु ने 424 के आसपास, 500 के आसपास एम्प्लॉय निकाले निकाले थे। उदय ने करीब एक और एडटेक स्टार्टअप था जिसकी खबरें थी कि उसने 100 से 120 एम्प्लॉय निकाले थे। लीडो जो थी एडटेक स्टार्टअप वो तो बंद ही हो गई हो गई थी। इस तरीके की खबरें हमें लगातार दिखाई दे रही हैं। अनअकैडमी की तरफ से भी ये खबर आई थी कि अनअकैडमी ने भी अपने एम्प्लॉयज़ निकाले। एडटेक सेक्टर या एजुकेशन सेक्टर कोविड से की, की मदद से से बढ़े हुए सेक्टर्स में था। एक इकोनॉमी थी जो कोविड लॉकडाउन के दौरान खड़ी हुई थी और भारत में का जो पूरा एजुकेशन का सेक्टर का बाजार है, इतना बड़ा ह्यूज बाजार है, वो एकदम ऑनलाइन की तरफ शिफ्ट हो गया था। अब जबकि स्कूल खुलना शुरू हुए हैं, लोग वापस छात्र और बच्चे वापस क्लासरूम्स में जा रहे हैं, तो इन कंपनियों के लिए अपने बिजनेस मॉडल को सस्टेन करना मुश्किल हो रहा है। पहली चीज़ तो ये। दूसरी चीज़, ये स्टार्टअप्स हैं तो ये लॉसेस में, कंसिस्टेंटली लॉसेस में है। इन कंपनियों ने, एडटेक कंपनियों ने जो इनको फंडिंग मिली थी पहले शुरुआत से, उस फंडिंग के सहारे अपने प्रतिस्पर्धियों की संख्या घटाने के लिए बड़े अधिग्रहण किए थे, जिनका जिक्र आपने भी किया कि इन कंपनियों का अधिग्रहण किया गया था।
बिल्कुल
शुभम, दरअसल पिछले तीन साल में सबसे ज़्यादा अगर आप टेक ओवर देखें तो एजुकेशन टेक और फिनटेक क्षेत्र में ही हुए, सबसे ज़्यादा कंपनियां वहां अधिग्रहण लिया गया। तो एजुकेशन सेक्टर में दो बड़े बदलाव हो रहे हैं। एक बदलाव तो ये हो रहा है कि ऑफलाइन मॉडल वापस लौट रहा है, स्कूल खुलने लगे हैं और स्कूल में पढ़ाई शुरू हो रही है, तो ऑनलाइन पढ़ाई की डिमांड बहुत सीमित होती चली जा रही और लागत चूंकि और भी तरीके से बढ़ रही है, चाहे वो आप मोबाइल इक्विपमेंट माने, चाहे नेटवर्क की, की नेटवर्क की एक्सेस माने।
इंटरनेट मांगे,
भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा भी डिजिटली एक्सेस नहीं रखता है स्मार्टफोन में और इंटरनेट में। और दूसरा और महत्वपूर्ण बात यह कि भारत के पूरे स्टार्टअप सेक्टर में फंडिंग चोक हो रही है, कम हो रही है। हमने शायद इकोनॉमिकम में एक बार विस्तार से इस पर चर्चा की थी एक हफ्ते पहले, जिसमें मैंने बताया था कि स्टार्टअप सेक्टर की प्रॉब्लम क्या है।
इकोनॉमिक में बिल्कुल
स्टार्टअप में सीड फंडिंग तो आ रही है, नए आइडिया को मिलने वाले पैसे तो आ रहे हैं, पर स्टार्टअप में जो बीच की फंडिंग आती है, जो बिल्टअप फंडिंग है, जो एक्सपेंशन के लेवल की फंडिंग है, टेक्नोलॉजी बिल्टअप की फंडिंग है, वहाँ पर अब निवेश घट रहा है क्योंकि बिजनेस मॉडल्स में चैलेंज आ रहा है। आ, आप स्टॉक मार्केट में आ, में चाहे जोमेटो, पेटीएम जैसे स्टॉक्स की स्थिति देख लीजिए। जोमेटो जिसने अभी एक टेक ओवर किया उसके बाद भी उसका स्टॉक उभर नहीं पा रहा है, खड़ा नहीं हो पा रहा है, बाजार में उसमें लगातार गिरावट दिख रही है।
नहीं हो पा रहा।
तो स्टार्टअप सेक्टर में चर्न शुरू हुआ है, बाजार अपनी वास्तविकताएं स्वीकार कर रहा है और उसका सबसे बड़ा असर इस बेहद चुनौतीपूर्ण एम्प्लॉयमेंट के माहौल में रोजगारों पर पड़ रहा है, जो हमें BYJU'S की के इस की इस ताज़ी खबर से समझ में आता है।